क्योंकि स्वाभाविक है, Vrindavan में रिक्शा वाला से लेके पान वाला तक सभी के मुख में राधे राधे, सब राधे राधे कहते हैं। घंटी नहीं बजाते हैं, कहीं अगर जाना आप जाइए लोई बाजार, घंटी नहीं बजाएंगे, राधे ऐसे कहेंगे तो आप साइड हो जाएंगे। तो क्योंकि वृंदावनेश्वरी है, तो वैसे तो आज उनके, उनसे बस दो दिन बड़ी, कौन? बस दो दिन बड़ी श्री ललिता जी का प्राकट्य उत्सव है। आज ललिता सखी आप सब जानते हैं, ऊंचा गांव, ऊंचा गांव दर्शन करते हैं ललिता सखी का जन्म स्थान। तो आज उनका वो जन्म उत्सव है। तो हमारे इस गौड़ीय संप्रदाय में श्री राधा रानी का महत्व बहुत है। आज हम सुनेंगे हमारे जितने भी आचार्य हुए हैं वो कैसे श्रीमती राधा रानी को बहुत मानते हैं, श्याम सुंदर को, श्याम सुंदर से भी शुरू करते हैं। देखिए, मान लीजिए Bhaktisiddhanta सरस्वती ठाकुर Prabhupada, जो मूविंग एनसाइक्लोपीडिया के नाम से ख्यात है, ऐसे आचार्य जब एक बार Radha कुंड में, बड़ा प्रसिद्ध घटना है, जब एक बार Radha कुंड में अपने शिष्यों के साथ भ्रमण कर रहे थे तो जयपुर के राजा Radha कुंड में आके दंडवती परिक्रमा कर रहे थे उस समय। तो कुछ शिष्यों ने आके गुरु महाराज को बताया, गुरु महाराज क्या भक्ति है, देखिए जयपुर के राजा और वो आके यहाँ केवल पैदल परिक्रमा नहीं, दंडवती परिक्रमा कर रहे हैं। तो सरस्वती, सरस्वती, सरस्वती ठाकुर बहुत सराहना किए, बहुत उनके प्रोत्साहन किए, बहुत मान सम्मान दिए। लेकिन जहाँ बट लग जाता है तो थोड़ा सा ध्यान देने की बात है, क्योंकि उत्तर, उत्तर भाग जो है, पूर्व और उत्तर होता है तो बड़ा बलवान होता है। तो सरस्वती Prabhupada बोले कि हमारी मूड में, मनोभाव में थोड़ा सा अंतर है। बहुत अच्छा है कि राजा होके Radha कुंड में दंडवती परिक्रमा करते हैं, मतलब Krishna को प्रसन्न करना चाहते हैं, करते हैं। कैसे? Radha रानी को पूज के, Radha रानी को प्रसन्न करके। लेकिन लक्ष्य क्या है, ध्येय क्या है कि Govind जी को प्रसन्न करना। जयपुर में Govind जी है, आप जानते ही हैं। लेकिन थोड़ा सा अंतर है हमारे मनोभाव में कि हम, हमारा ध्येय जो है, सरस्वती Prabhupada के वाक्य में सुनिए, हमारा ध्येय जो है श्रीमती राधा रानी, हमारा लक्ष्य जो है श्रीमती राधा रानी। और राधा रानी को प्रसन्न करने के लिए कभी-कभी ठाकुर जी को एक आध फूल चढ़ा देते हैं, समझ गए? Radha रानी को प्रसन्न करने के लिए श्याम सुंदर को हम फूल चढ़ा देते हैं ताकि Radha रानी प्रसन्न रहे। तो ये सरस्वती Prabhupada का वाक्य है। कल जैसे प्रभु जी कह रहे थे, विष्णु के उपासक वैष्णव हैं, Krishna के उपासक कार्ष्णेय हैं, लेकिन जब परम गौरी आदि गौरी के उपासक है वो गौड़ीय हैं। उसी प्रकार से जो परम गौर आदि गौर के उपासक हैं उनको गौड़ीय कहते हैं। तो Radha रानी का महत्व इस प्रकार से सभी आचार्य Srila Prabhupada जी के बारे में क्या कहना। एक बार Srila Prabhupada Krishna बलराम मंदिर में दर्शन करते हैं तो Radha श्याम सुंदर के पास जाके बहुत विनती करके इंटेंसली प्रे करते हैं। तो क्या कहते हैं, ऐसा लिखा है, हे Radha Rani please protect me from Maya. The founder Acharya of the International Society for Krishna Consciousness is praying Radha Rani कि हमें माया से रक्षा कीजिए। तो Prabhupada जी का Radha रानी के प्रति कितना अनन्य भाव है आप सहज समझ सकते हैं। एक Radha रास बिहारी मंदिर को स्थापना करने के लिए एक इतिहास रच लिए मिस्टर एन के साथ कि उनको मुझे किसी भी तरह इस जुहू लैंड में स्थापित करना है। और कैसे वो Prabhupada on the plea of Krishna he left Vrindavan to come Vrindavan, and then he left Vrindavan to distribute Vrindavan, and then at last he came back to Vrindavan to return to Vrindavan. So this is Prabhupada, जिनके रग रग में Vrindavan है और वृंदावनेश्वरी है। इसी प्रकार से हम सब आचार्यों को देखते हैं। हमारे गौर किशोर Das बाबाजी महाराज कितने वैराग्य संत थे, है ना, वैराग्य शिरोमणि। कभी-कभी माला पे जप करने को सुविधा नहीं होती थी तो क्या करते थे जानते हैं? गौर किशोर Das बाबाजी महाराज का भजन सुनिए। कुछ भी कपड़ा अगर मिल गया तो कपड़े में 108 गांठ करते थे, नॉट्स। उस कपड़े में 108 गांठ करके उस पे भगवान का नाम लेते थे, हरे Krishna हरे Krishna. वो गौर Krishna महाराज, गौर Krishna, गौर किशोर Das बाबाजी महाराज, वो गौर किशोर Das बाबाजी महाराज हाथ ऊपर उठा के रोते रोते गाते हैं, कोथा एगो प्रेमोमयी राधे राधे। कितना सुंदर भजन है। अष्ट सखी शिरोमणि राधे राधे, Krishna प्रेम प्रदायिनी राधे राधे, कानु मन मोहिनी राधे राधे, कोथाय गो प्रेममयी राधे राधे। कौन? गौर किशोर Das बाबाजी महाराज। इसे रोते थे, वो गाते थे। कितना सुंदर भजन है। राधाष्टमी के दिन आप सब लोग एक एक तैयार कीजिए, हम लोग शाम को एक एक भजन गाएंगे श्रीमती राधा रानी की प्रसन्नता के लिए। और सुनिए, उनके बाद श्री Bhaktivinoda ठाकुर वो क्या कहते हैं। Bhaktivinoda ठाकुर तो सीमा पार कर दिए। उनके शास्त्रों को पढ़ेंगे तो ऐसा लगता है कि कितने बड़े विद्वान और तत्ववादी थे उस समय के। लेकिन जब पराभक्ति की बात आती है, हम लोग प्रत्येक व्यक्ति संसार में मृत्यु से भयभीत है, प्रत्येक व्यक्ति इस संसार में। और ये इसको तो आज के तारीख में सहज समझ सकते हैं कितना डरते हैं लोग मरने से। आज के तारीख में सब सम-, सहज समझ सकते हैं कितना मृत्यु से भयभीत है। अगर एक किसको कोरोना हो गया तो सब तिलमिला जाते हैं, मीटिंग बैठ जाती है, प्लानिंग करने लगते हैं क्या करे, क्या करना, क्या ना करे, कैसे प्रिकॉशंस ले, क्या क्या करना चाहिए। और आज के तारीख में तो सब लोग समझ सकते हैं, प्राय सभी हम इसको फेस कर रहे हैं। इसका कोई करुणा नहीं है, नाम ही बस कोरोना है। और सबको इस एक, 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 एक micro virus create disaster in the whole world, right. एक छोटा सा कीटाणु पूरे दुनिया में तबाही मचा दिया है। तो निश्चित रूप से, स्वाभाविक रूप से सभी लोग उससे संक्रमित है और भयभीत है और अपनी सुरक्षा चाहते हैं। लेकिन Bhaktivinoda ठाकुर क्या कहते हैं, हम लोग बचने की प्रयास करते हैं। Bhaktivinoda ठाकुर की पद सुनिए। Bhaktivinoda ठाकुर तो पोस्ट डेथ प्लानिंग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? Post death planning. मरने के लिए सब भयभीत हैं, कहते भी हैं डरती है रूह यार और जी भी कांपता है, डरती है रूह यार और जी भी कांपता है, मरने का नाम मत लो, मरना बुरी भला है। कोई भी मरने का नाम नहीं लेता है। कोई भी क्लास में अगर कुछ मर, डेथ के बारे में बोल देता है तो you people are very much pessimistic, ऐसा कंप्लेन आता है कि आप लोग ये सब हमेशा यही बात, और कुछ अच्छी बात नहीं है क्या? बस birth death old age, birth death old age, birth death old age disease, बस यही करते रहते हैं। लेकिन Bhaktivinoda Thakur post death planning कर रहे हैं, उनको मरने से डर नहीं है, भयभीत नहीं है। Bhaktivinoda ठाकुर कहें मेरा ये जो बूढ़ा शरीर, जर्जर शरीर है, जल्दी छूट जाए और उसके बाद मेरी क्या योजना है, प्लानिंग क्या है। वो कहते हैं वृषभानुपुरे जन्म लइब जावत विवाह हबे।
Bhaktivinoda ठाकुर का पोस्ट डेथ प्लानिंग क्या सुनिए। अगर मेरा फिर से जन्म हो, वृषभानुपुरे बरसाने में मेरा जन्म हो, जन्म लो एक छोटी सी किशोरी के रूप में। बरसाने में क्यों जन्म हो? क्योंकि बरसाने में मेरे स्वामिनी है, बरसाने वाली, इसलिए कहते हैं बरसाने में मेरा जन्म हो एक छोटी सी किशोरी के रूप में। जन्म तो हो गया, आगे क्या चाहते हैं आप? जावत विवाह होबे। हाँ, अगर छोटी सी किशोरी के रूप में जन्म हो तो किशोरी तो विवाह करते हैं, किसी से भी करे चाहे, लेकिन विवाह तो करते हैं। विवाह होगा कहाँ? जहाँ मेरी स्वामिनी का विवाह है, जावत, जहाँ मेरी स्वामिनी की विवाह, जो सो कॉल्ड अभिमन्यु, जटिला एंड कुटिला, कानूनी माता और कानूनी बहन, इसलिए mother in law, sister in law जो भी है, तो वहाँ मेरी विवाह हो। जब तक मैं कुंवारी रहूं तो बरसाने में रहूं और श्री जी के नित्य सेवा करूं। अगर विवाह हो, शादी तो वही होनी चाहिए जहां मेरी स्वामिनी, मेरी किशोरी जी की शादी होगी जावत में। और वहां मैं क्यों? क्योंकि जब भी मेरे स्वामिनी को अपने प्रियतम की याद आती हो, मैं पास में रह के उनको सलाह दूं, उनको पंखा करूंगी, उनकी सेवा करूंगी। और हाँ, कभी-कभी नैहर जब आएगी मेरी स्वामिनी, अब नैहर समझते हैं, अपने मायके के घर जब आएगी, मतलब जावत से बरसाना जब आएगी, तो उसके साथ मैं भी आऊंगी, पालकी में बैठ के उनकी पंखा झलूंगी मैं मेरे स्वामिनी को। ये है Bhaktivinoda ठाकुर। कभी सोचे होंगे क्या भाव है हमारे इस सुंदर गौड़ीय संप्रदाय के आचार्यों का। तो वो Bhaktivinoda ठाकुर कहते हैं कि <clears throat> अगर कोई Krishna को पूजा करता है, राधारानी को जानता भी नहीं है, मानता भी नहीं है, तो उसका भजन पूजन सब व्यर्थ है। Radha भजने जदि मति नाही भेला, बोलिए Radha भजने जदि मति नाही भेला, Krishna भजन तब कारण गेला। Radha भजन, Radha भजन में अगर किसका मति नहीं है तो सारा का सारा जो भजन पूजन कर रहे हैं, जो जितना भी एकादशी व्रत करते हैं और जितना भी तप व्रत परिक्रमा आदि लगाते हैं, बेकार है, वो व्यर्थ हो गया। बड़ा सुंदर भजन है, और भी बहुत सारे पंक्तियां लिखते हैं। तो Bhaktivinoda ठाकुर इस तरह से श्री किशोरी जी को प्रणाम करते हैं। वास्तव में लिखा गया है, मैं पढ़ा रहा था बृहद Bhagavatam सनातन Goswami दिग्दर्शन टीका, वो कहते हैं कृष्णाश्रय स, सुनिए, कृष्णाश्रय स न ब्रजरमानुगः Krishna का आश्रय तो किया है लेकिन न ब्रज रमानुग, लेकिन ब्रज गोपियों का अनुगमन नहीं किया है, ब्रज गोपियों का Das नहीं बना है, ब्रज गोपियों की भजन नहीं किया है, Krishna के भक्तों को नहीं मानता है। स्वहृदय सप्तशल्यानि में, बहुत कठोर वाक्य है, जरा समझने का प्रयास कीजिए। कृष्णाश्रय किया है लेकिन Krishna ब्रज गोपियों का आश्रय नहीं किया है, श्री जी का आश्रय नहीं किया है और ब्रजवासियों का, Krishna के भक्तों का आश्रय नहीं किया है। उसका पूजा कैसा है? मेरे मक्खन जैसे, बट्टर जैसे सुकोमल शरीर में सूल चुभाने के समान है। इससे बढ़कर और क्या हो सकता है कठोर। तो ये है हमारे गौड़ीय आचार्यों का मूड है, ये गूढ़ रहस्य है कि कैसे सभी हमारे आचार्य हैं श्री राधिका जी के चरणों के धूल को प्राप्त करने के चाहते हैं, चरणों के नख के, चरणों के नख के अग्रभाव के उस कृपा बिंदु को प्राप्त करना चाहते हैं, जिसके लिए भगवान शिव तरसते हैं, भगवान ब्रह्मा तरसते हैं। भगवान ब्रह्मा तो पर्वत के आकार में रह के अपने चार मस्तक पे बरसाना धाम को धारण करके रखें, इससे बड़ा सौभाग्य उनको क्या है। भगवान शिव की गुणगान कहते हैं कि अनंत कोटि विष्णु लोक नम्र पद्मजार्चिते हिमाद्रिजा पुलोमजा विरंचजा वर प्रदय अपार सिद्धिरिद्धि दग्धि सत्पदांगुली नख, सत्पदांगुली, अर्थों को ध्यान दीजिए, सत्पदांगुली नखे कदा करिष्यसि माम कृपा कटाक्ष भाजनम। Vrindavan में बच्चा बच्चा इस स्तोत्र को जानता है। मैं अपनी आंखों से देखा हूँ इस्कॉन Vrindavan में Radha श्याम सुंदर के सामने इतने छोटे छोटे बच्चे एकदम इतना प्रेम से वो गाते हैं और सुनाते हैं। इसको भी हम लोग राधाष्टमी के दिन गान करेंगे। श्री Radha कृपा कटाक्ष स्तोत्र कहते हैं अनंत कोटि विष्णु लोक नम्र पद्म जार्चिते, भगवान ब्रह्मा और जितने भी सब विष्णु लोक वैकुंठवासी, या दूसरा अर्थ है जितने भी सब वैष्णव, क्या करते हैं कि नम्रता से, बड़े दयनीय से, बड़े नम्र भाव से श्री किशोरी जी के चरण कमल के नख के अग्रभाग को ध्यान करते हैं। केवल इतना नहीं, हिमाद्रिजा पुलोमजा, हिमाद्रिजा पार्वती, पुलोमजा सची, विरंचजा, सरस्वती, ये सब श्री जी के चरण कमल के नख के अग्रभाग से अपने आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। क्यों ऐसा उनको मिलता है? क्या है उसमें? श्री जी के चरण कमल के नख के अग्रभाग में क्या है? अपार सिद्धि रिद्धि दिग्धि, अपार सिद्धि रिद्धि दिग्ध सत्पदांगुली नखे। श्री जी के चरण कमल के नख के अग्रभाग में समस्त प्रकार की सिद्धि रिद्धि सर्व संपत्ति आशीष मंगल सब है उसमें। ऐसे श्री जी के चरण कमलों को प्रणाम करते हैं। कौन? भगवान शिव पार्वती जी को कहते हैं। सुनिए सनातन Goswami क्या कहते हैं। क्या सुंदर Krishna लीला स्तव। Krishna लीला स्तव में हम लोग हर रोज गाते हैं, सर्वशास्त्राब्धि पीयूष सर्व Veda, ये सब गाते हैं ना, Bhagavad को पढ़ने पढ़ने वाले सब गाते ही हैं Krishna, Krishna लीला स्तव से। Krishna लीला स्तव ग्रंथ में आप नाम से ही परिचित होंगे कि इसमें Krishna के नाम लीलाओं का गुणगान है, लेकिन सनातन Goswami का हिडन डिजायर, गुप्त भाव तो प्रकट ही हो जाते हैं जब वो गाते हैं कि Radha राधित राधेश राधिका प्राणवल्लभ Radha रमण वंदे त्वम राधिका प्रेम निर्जित। Krishna लीला स्तव में नाम किसका हो रहा है? Radha. भाई पूजा किसकी कर रहे हैं आप? किसकी अर्चना कर रहे हैं? किसकी वंदना कर रहे हैं? Krishna की या Radha की? सुनिए, Radha राधित, Radha आराधित Krishna का हो गया। राधेश वो भी Krishna है। राधिका प्राण बल्लभ वो भी Krishna है। Radha रमण वंदे त्वम, मैं उनकी वंदना करता हूँ, Radha रमण वो भी Krishna है। राधिका प्रेम निर्जित, अर्थात जो Radha रानी के प्रेम से कंक्वर्ड है, कंक्वर्ड पराजित है, ऐसे Krishna को मैं प्रार्थना करता हूँ, प्रणाम करता हूँ, सनातन Goswami कह रहे हैं। लेकिन अंदर ही अंदर उनका भाव है श्री किशोरी जी के नाम लेना। इनके छोटे भाई रसिक आचार्य हमारे, हम जिनके अनुगामन अनुगामी हैं, रूपानुग, सुनिए रूप Goswami क्या कहते हैं। रूप Goswami तो इतना सुंदर वर्णन करते हैं, इतना सुंदर, हम जिसके तलहटी में हैं, जिनके चरण में हैं, बोल श्री गिरिराज गोवर्धन महाराज की। समस्त गिरि गोवर्धन, गिरिराज गोवर्धन के लीला को एक श्लोक में और केवल रा और धा दोनों अक्षर में समाहित कर दिए। एक श्लोक में समस्त गिरिराज धरण लीला को और दो अक्षर में, धरे धरा धर धरम धारा धर धुरारुधि धीर धीरार धाधी रोधम Radha धुरंधरम।
बड़ा विस्तृत व्याख्या है, लेकिन सरल भाषा में समझने के लिए पूरा गोवर्धन लीला एक श्लोक में सुनिए। धरे धरा धर धरम, जिसने धरणी को धारण किया है आज वो गिरिराज को धारण किए हैं बाएं हाथ के कनिष्ठ उंगली में। क्यों? धारा धर धुरा रुधि, धारावाहिक जो वर्षा की बार बूंदे गिर रही है, मुसलधारा वर्षा हो रहा है, उसको अवरुधि अरुधि, उसको रोकने के लिए ऐसे श्याम सुंदर Krishna जिनका नाम है धुरंधर, हीरो है, हीरो है ना वो, इसलिए तो बाएं हाथ के कनिष्ठ उंगली में धारण कर लिए। कैसे उठा पाए जानते हैं? धीर धीरार धार धी, अर्थात कोई तो अपने समाहित चित्त से उनको स्मरण कर रही थी। आप समझ जाइए कौन वो, जिसके वजह से वो धारण कर पाए, वो धुरंधर, आपका जो हीरो, जो श्याम सुंदर ब्रजेंद्र नंदन। ये तो रूप Goswami की वाक्य है, इसी को ही ब्रज में, ब्रज भाषा में लोग बहुत सुंदर पद में कहते हैं, गुरु महाराज इसको बहुत कहते हैं कि ऐसे ही कन्हैया ने गिरिराज को धारण नहीं कर लिया है, सब लोग अपना भाई भाई कर रहे थे। कछु माखन सो बल बढ़ियो, कछु माखन सो बल, हम लोगों ने माखन खिलाया था इसलिए धारण कर लिया। कछु गोपन दियो सहाय, जो गोप थे वो लाठी वाठी पकड़ रहे, देखे ना पिक्चर में, लाठी पकड़ रहे थे गिरिराज को धारण कर, इसको क्या बल है, ये गोवर्धन धारण कर। कछु माखन सो बल बढ़ियो, माखन खिलाए थे इसलिए गोवर्धन धारण किया। और कछु गोपन दियो सहाय, गोपन लोग जो है, गोप लोग है, लाठी वाठी लेके पकड़े थे, बैक बैकअप दिए थे। इतना नहीं कि श्री Radha जी की कृपा से गिरिवर लियो उठाए। बोल गिरिराज धरण की, श्री किशोरी जी की कृपा से ये आपका जो अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक जिनका नाम है, उन्होंने गिरिराज को धारण कर लिया। नहीं तो इनको क्या बल है कि ये गिरिराज इतना बड़ा 21 किलोमीटर वाला गिरिराज अभी के धारण कर लेंगे, इनको क्या शक्ति है। तो समस्त आचार्य रूप Goswami आगे कहते हैं, गांधर्विके निज गणे गणनाम विदेही। हे गंधर्विके, हे Radha रानी, जब आप गणना करोगे ना, एक हमारे ग्रुप में कौन कौन है? हाँ, सीधा स्वरूप, श्याम राम सीधा। गांधर्विके, हे गांधर्वे, हे गांधर्विके, हे Radha रानी, जब आप निज गणों को गणना करोगे तो इस Das को याद रखना, अपने ग्रुप में मुझे भी गिनती करना। कहते हैं ना, हमारा ये हमारा टीम है, ये चंद्रावली का टीम है, जाओ उस तरफ चलो, ये हमारा टीम है। हे गांधर्वी के, जब आप काउंटिंग करोगे हमारे टीम में कौन कौन है, देखते हैं, धृतात्मा Prabhu, सांदीपनि Prabhu, ऐसे कौन कौन है, श्री जी गण गणना करती है। तो उसमें हमारा नाम हमें थोड़ा याद रखना कि हमारा भी नाम आपकी गणना में रहना चाहिए। इसलिए कहते हैं, रूप Goswami कहते हैं, सत्यं सत्यं पुनः सत्यम सत्यं एव पुनः पुनः, श्याम सुंदर का वाक्य, बिना Radha प्रसादेन मत प्रसादेन लभ्यते।
न लभ्यते, मत प्रसादो न लभ्यते। मैं सत्य कह रहा हूं, सत्य कह रहा हूं, त्रिबार, तीन तीन बार सत्य कह रहा हूं, कितनी बार बोलो सत्य कह रहा हूं। श्री जी के कृपा के बिना मेरी प्रसाद, मेरी कृपा तो मिलने वाला नहीं है, भूल जाओ, बैग पैक करके घर चले जाओ। श्याम सुंदर जी का वाक्य है। अब सुनिए, द ग्रेट फिलोसोफर व्यासदेव जी के बाद जिनका नाम आता है, चार लाख से ज्यादा श्लोक लिखने वाले, षड संदर्भ के प्रवर्तक श्री जीव Goswami पाद, जो सैद्धांतिक आचार्य माने जाते हैं, जानते हैं क्या भाव है उनका श्री किशोरी जी और श्याम सुंदर के प्रति। ये भी सुंदर पद है, राधाष्टमी के दिन हम लोग सब गा सकते हैं। Krishna प्रेममयी Radha, Radha प्रेममयो हरि। बोलिए Krishna प्रेममयी, शर्माइए मत, बोलिए। जीवने निधने नित्यम Radha Krishna गतिर्मम, जीवने निधने नित्यम Radha Krishna गतिर्मम। Krishna गेहे स्थितो Radha, Radha गेहे स्थितो हरि। बहुत सुंदर पद है। जीव Goswami पाद कहते हैं Krishna प्रेममयी Radha, Radha प्रेममय हरि। मेरे इस जीवन में और जीवन के अंत में, इस शरीर छोड़ने के बाद भी मेरा और कोई गति नहीं है, Radha Krishna गतिर्मम। तो इस प्रकार से हमारे जितने भी आचार्य हुए हैं, और सुने गोपाल भट्ट Goswami, गोपाल भट्ट Goswami के गुरु कौन? श्री प्रबोधानंद सरस्वती पाद। वो भी अपने सुंदर पदों में लिखते हैं, बहुत लिखे हैं। Vrindavan महिमामृत, श्री Radha रस सुधानिधि। इतना एक्स्ट्रा सी भाव में रहते हैं कि क्या श्लोक लिख रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, कुछ पता भी नहीं चलता है। एक श्लोक में कहते हैं, Radha कराब चित्त पल्लव बल्लरी के, मैं Radha रानी के चरणों में प्रणाम करता हूं जिनके सुंदर सुंदर उंगलियां ब्रज के ऐसा कौन सा पेड़ है जिसका फूल चुना नहीं है। विकास वो फूल चुनते हैं ना आप? ऐसा कौन सा पेड़ है जिसमें श्री जी के सुंदर चंपक फूल के समान सुंदर उंगलियों से फूल चुना नहीं हो। Radha पदांक बिलसन मधुर स्थली के, ऐसा कौन सा स्थान नहीं है जहां किशोर जी के चरण कमल नहीं पड़ा हो और उनका चरण रज जहां नहीं हो, ऐसा सुंदर लीलाएं की हैं। Radha यशो मुखर मत खग्ग बलि के, ऐसा कौन सा पशु पक्षी मोर कोयल, यहाँ तक कि गधे सुअर कुत्ते बंदर, ऐसा कौन सा पशु पक्षी नहीं है जो श्री जी के गुणगान नहीं करता हो, दर्शन नहीं किया हो। Radha बिहार विपिने रमन रमतो मनो में, ऐसा Vrindavan में विपिने, ऐसा वन में मेरा मन रम जाए। किस कौन से वन में? जिस वन को श्री जी अपना घर समझते थे, अपना घर को वन समझते थे। नहीं समझे? वन को अपना घर समझते थे और घर को अपना वन समझते थे। वन, वन में कौन रहता है? शेर, भालू, बाघ इत्यादि रहते हैं। तो, तो उनके घर में तो यही तो थे, जटिला कुटिला अंडे एक्सेट्रा। तो वन को अपना घर को अपना वन समझते थे। ऐसे Vrindavan के में मैं रमण करता हूँ। प्रबोधानंद सरस्वती सुंदर श्लोक में कहते हैं, मेरा लक्ष्य क्या है, मेरा ध्येय है Radha साध्यम, मेरा गोल Radha है। साधनम यस्य Radha, वो साधना, उस लक्ष्य को, साध्य को प्राप्त करने के लिए जो साधना है वो भी Radha है। उनके कैंकर्य दास्य भाव। मंत्रो Radha, जो मंत्र जप करता हूं वो भी Radha है। हरे Krishna बोलिए। गुरु च Radha, जीवन मंत्र दात्री च Radha, जिसने मुझे मंत्र दिया है वो भी Radha की दासी है, है ना। साक्षात हरित्वेन समस्त शास्त्र निकुंज लीला रतिकेली सिद्धि। गुरु जिसने मंत्र दिया है वो भी Radha, Radha की दासी है। सर्वम Radha जीवनम यस्य Radha, सर्वत्र सर्वत्र मुझे Radha है मैं ही दिखाई देता है और मेरा प्राण जीवन भी Radha है। Radha Radha वाची किम तस्य किम लस्यते शेषम किम तस्य शेषम, मेरे वाणी में हमेशा Radha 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 नाम हरे Krishna हरे Krishna प्रकट होता है। इसके अलावा मुझे और क्या चाहिए? जगत के लिए हो सकता है सर्वम खलु इदम ब्रह्म। प्रबोधानंद सरस्वती कहते हैं हमारे गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय सर्वम खलु इदम Radha. तो ये हमारे आचार्य हैं रघुनाथ Das Goswami, रघुनाथ भट्ट Goswami. किन किन का नाम गिनाऊं आप बताओ, किन किन का नाम गिनाऊं? समय बहुत कम है इसलिए ज्यादा नाम गिनाते नहीं, नहीं तो सभी आचार्य हमारे रघुनाथ Das Goswami 45 वर्ष तक Radha कुंड में रहे। कितने बोला मैं? 45 इयर्स Radha कुंड में रह के भजन किए हैं। और कितने विलाप कुसुमंजलि, रोते रोते Radha कुंड में Radha रानी की प्रार्थना करते हैं। और रघुनाथ भट्ट Goswami के बारे में क्या कहें, आप सब Bhagavad महाविद्यालय के ब्रिलियंट स्टूडेंट हो। एक एक श्लोक को पांच पांच ट्यून में गाते थे।
अलग अलग स्वर में भागवत के श्लोक को। क्या है? अरे इस नाम में क्या ऐसा अमृत है कि स्वयं परात्पर परमेश्वर परब्रह्म जो सबको आकर्षित करते हैं वो खुद आकर्षित हो जाते हैं। कहते हैं कोई व्यक्ति अगर रा बोल दिया, भले वो Radha ना बोले, केवल रा बोल दिया, बाद में रास्कल बोल सकते हैं, लेकिन केवल रा बोल दिया तो रा शब्द उच्चारण स्थितो भवति माधव। माधव एकदम इनर्ट हो जाते हैं, स्थितो भवति माधव। क्या आगे धा बोलेगा कि धा बोलेगा? ऐसा वो वो वेट करते, प्रतीक्षा करते रहते हैं। कोई अगर जीव रा बोल दिया तो आगे धा बोलेगा कि नहीं, इसलिए माधव प्रतीक्षा करते हैं। अगर मान लीजिए सौभाग्य से धा बोल दिया तो संभ्रम हो जाते हैं, श्याम सुंदर बिल्कुल संभ्रम हो जाते हैं रा धा बोलने पर। और इतना इतना कहने के बाद भी अगर फिर से उसने एक बार रा बोल दिया, Radha बोलने के बाद फिर से एक बार उसको इतना अच्छा नाम लगा कि रा बोल दिया, तो श्याम सुंदर कहते हैं तो इसको तो मुक्ति मुझे देना ही पड़ेगा। मुक्तिंग लभेत, Radha रा, रा बोलने से मुक्तिंग लभेत। और गलती से अगर चौथी बार भी धा बोल दिया तो मैं तो बिक जाऊंगा इसके नाम पे, मैं अपने आप को ही दे दूंगा। बोल श्री Radha रानी की, जिसको, जिसके नाम को श्याम सुंदर भी आकर्षित हो जाते हैं। ऐसे अनेक देव पुराण शास्त्रों में Radha का नाम है। उपनिषद, वेद में कोई कहता है ना वेद उपनिषद में कहाँ है, बहुत है। कृष्णेन आराधयति इति Radha, कृष्णम समाराधयति इति Radhika. What is the difference between Radha and Radhika? कृष्णेन आराधयति इति Radha, कृष्णम समा आराधयति इति राधिका। अथर्ववेद, देवी कृष्णमयी प्रोक्ता राधिका परदेवता। तो ऐसे Radha, Radha जिसका एक अर्थ भी है प्रेम, लेकिन उसमें अगर एक उपसर्ग लग जाए जिसको कहते हैं अप, अप, तो फिर प्रेम नहीं मिलेगा। अप लग जाएगा, मतलब अगर अपराध कर लेंगे, करते हैं हम, अपराध कर बैठते हैं, तो फिर Radha के कृष्णचंद्र के प्रति जो प्रेम है वो, वो स्टैग्नेंट हो जाता है, फिर वो हम प्राप्त नहीं करते हैं। इसलिए हम भक्तों को बहुत सावधान रहना चाहिए अपराध किए बिना। कोई कोई पूछते हैं कि आप इतना Radha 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 एक घंटे से बोल रहे हैं, फिर हम लोग Radha Krishna क्यों नहीं जपते हैं, हरे Krishna क्यों बोलते हैं? भाई हरे Krishna बोलते हैं हम लोग, आप Radha Radha कहते हैं। सुंदर उत्तर है देखिए भक्तों, सर्वस्य चित्तो हरति Krishna. हरा शब्द का अर्थ सुनिए, सर्वस्य चित्त हरति Krishna, जो सबके चित्त को आकर्षित कर देते हैं, हरण कर देते हैं, वो Krishna.
कृष्णस्य चित्त हरति असौ, लेकिन जो Krishna के चित्त को हरण कर लेते हैं वो ये है, वैदग्धि सार विस्तारे Radha हरा इति मता। इसलिए Radha को गुण विषय के कारण, विशेषता के कारण सबके चित्त को Krishna हरण करते हैं, Krishna के चित्त को ये हरण करती है। इतना सुंदर विविध गुण के वजह से Radha हरा इति मता, इसलिए जो हरा है वो Radha ही है। ऐसे राधाष्टमी, Radha रमन को हाँ जब हम प्राप्त करते हैं, प्राप्त करना चाहते हैं, बिना गौरव की कृपा से गौरी नहीं मिलेंगे। हम सबका जो मनोभाव क्या है, बिना गौरांग, बिना गौरांग की कृपा से श्री Radha Krishna नहीं मिलेंगे। इसलिए सुंदर पद में कहते हैं, आराधितम नवबनम ब्रजकाननस्ते, जो नवद्वीप में नौ दीपों को आराधना करता है उसको ब्रज में बारह वन मिलते हैं। नाराधितम नवबनम ब्रज एव दूरे, जो नवद्वीप मंडल नव नौ, नौ दीपों को आराधना नहीं करता है उसको ब्रज मंडल नहीं मिलेंगे, दूर है, बहुत दूर है। आराधित द्विजसुतो, हु इज दैट द्विजसुतो? बोलिए गौरहरि। आराधित द्विजसुतो, जो गौरांग ब्राह्मण जगन्नाथ मिश्र के पुत्र को आराधना करते हैं, ब्रज नागर अस्ते, उसको ब्रज के नागर मिलेंगे। हु इज दैट ब्रज के नागर? श्याम सुंदर। नाराधितो द्विजसुतो, जो गौरांग महाप्रभु को आराधना नहीं करता है, गौरांग महाप्रभु को प्रार्थना नहीं करता है, न, न तवेह Krishna, उसको Krishna श्याम सुंदर नहीं मिलेंगे। इसलिए भक्तों, श्री किशोरी जू, श्री Radha रानी श्याम सुंदर के जुगल सरकार को हमें अगर प्राप्त करना है तो गौरांग महाप्रभु के मनोभाव, गौरांग महाप्रभु के परंपरा में no Gauranga no Krishna, N O no Gauranga no Krishna, K N O W no Gauranga no Krishna. इस तरह से हमारे संप्रदाय में समस्त आचार्य सभी इनको प्रार्थना करते हैं। अंत में बस एक छोटी सी, आज तो कुछ लीला का आस्वादन नहीं हो पाया, कल आप सुनेंगे कन्हैया Krishna Prabhu से, इसलिए मैं बस भूमिका ही प्रस्तुत कर दिया। तो एक अंत में छोटा सा एक श्लोक बोल के मैं विराम दूंगा। वैसे तो सबको पता है कि Radha पूर्ण शक्ति Krishna पूर्ण शक्तिमान, दुई वस्तु भेद नहीं शास्त्रेर प्रमाण। तो Radha रानी पूर्ण शक्ति है और Krishna पूर्ण शक्तिमान है, कोई भेद नहीं है, शास्त्र का प्रमाण है। और Radha रानी को अगर पूछा जाए कि आप Krishna को जानते हो, कोई पूछे कि Krishna कौन है तो Radha रानी क्या उत्तर देती है जानते हैं? मम एव पौरुषम रूपम, मम एव पौरुषम रूपम गोपिका जनमोहनम, मेरा ही पुरुष रूप है। मम एव पौरुषम रूपम, जिनका नाम है गोपिका जन मोहनम, जिनका नाम है गोपीनाथ। तो इससे आप समझ सकते हैं कि दोनों में कुछ भी अंतर नहीं है। लेकिन फिर भी Radha रानी मदन मोहन मोहिनी, श्याम सुंदर केवल मदन मोहन है, Radha Rani ten million beautiful than Krishna. तो Krishna कितने सुंदर हुए बताइए? Ten million less than Radha. हो गया ना कैलकुलेशन? कैसे कैसे Radha रानी सभी मायने में श्याम सुंदर से दस लाख गुना अधिक है। इसके लिए सुंदर श्लोक के मैं विराम देता हूं। कहते हैं कि जिस श्याम सुंदर को वेणुम करंतमरविंद दलाय ताक्ष्यम, या जो भी आप गुणगान करते हैं श्याम सुंदर को, मदन मोहन, एन्चेंटिंग ब्यूटी गोपीनाथ, जब एक बार श्री जी के कटाक्ष उनके ऊपर पड़ती है, श्री जी के दृष्टि श्याम सुंदर के ऊपर पड़ता है, होता क्या है सुनिए। वेणुं करांग निपतितम, वेणु तो हाथ से फिसक, खिस, फिसल जाता है। भगवान श्याम सुंदर वेणु लेके खड़े हैं ना, जैसे ही श्री जी उस तरफ से आई और श्री जी की कृपा कटाक्ष, कटाक्ष भरी साइड लॉन्ग ग्लैंस से श्याम सुंदर को देखे तो सबसे पहला क्या लक्षण है, हाथ से बांसुरी खिसक जाती है और इनको ये भी पता नहीं है कि बांसुरी खिसक गई है, फूंकते रहते हैं, बस हवा ही छोड़ते हैं जैसे कोई माता चूल्हा जला रहा हो, है ना। गांव में देखे होंगे चूल्हा जलाने वाले कैसे फूंकते हैं, या कोई तो नहीं तो किस पुजारी को अगर शंख बजाना नहीं आता हो तो आप समझ सकते हैं उस समय जो आवाज आता है, तो जो फूंक फुफकार छोड़ते हैं, वैसे श्याम सुंदर को इतना भी पता नहीं रहता है कि वेणु करांग निपतितम, वेणु हाथ से गिर जाती है और वो केवल फूंकते ही रहते हैं, उनको आवाज नहीं निकलता है। इसीलिए Radha रमन जी को बांसुरी नहीं है। किसी सुंदर पुंडरीक महाराज शायद बोले होंगे, रसिक भक्त Radha रमन के, कहते हैं Radha रमन जी को बांसुरी किस लिए नहीं है, क्योंकि जब लेने लेने चले तो श्री जी उधर से आ गई, जब श्री जी आ गई तो बांसुरी खिसक गई, अब फूंक रहे हैं बस हवा निकल रहा है, इसलिए Radha रमन जी बस ऐसे ही ऐसे ही खड़े हैं बिना बांसुरी के। और क्या होता है, स्खलितम शिखंडम, मोर पंख नीचे गिर जाता है। श्री जी के कटाक्ष दृष्टि से वेणु तो खिसक जाती है, मोर पंख नीचे गिर जाता है। भस्त्रम च पीत बसनम ब्रजराज सून, अपना जो दुपट्टा जो उत्तरीय है ना वस्त्र, श्याम सुंदर के कंधे में जो पीत बसन पीताम्बर जो धारण किए हैं वो कहीं गिर गया है, उनको ये भी पता नहीं है। इसलिए Vrindavan किंगडम नहीं है, क्वींडम है। क्या बोला मैं? राज, राजा नहीं, यहाँ कोई राजा नहीं है, ये क्वींडम है। इसलिए हमारे सीरीज का नाम है द क्वीन वृंदावनेश्वरी। ये क्वींडम है, यहाँ क्वीन है, Radha रानी है। तो वेणु करांग निपतितम स्खलितम शिखंडम वस्त्रम च पीत वसनम ब्रजराज सूनो, ऐसे ब्रजराज सूनो जिनको आप लोग स्तुति करते हैं कि अभिज्ञ स्वराट नित्यो नित्यानाम, जो भी हम स्तुति करते हैं इनकी हालत ऐसी होती है। और क्या कहते हैं, यस्य कटाक्ष सरघाट विमूर्छुतस्य। देखो वेणु खिसक गया अलग बात है, पीताम्बर खिसक गई अलग बात है, हाँ, और मोर पंख भी गिर गया, लेकिन एक बार श्री जी के कटाक्ष दृष्टि को देख के श्याम सुंदर टोटल फ्लैट, मूर्छितम, बिल्कुल कटाक्ष सरघाट विमूर्छित, विशेषण मूर्छितम, इतना मूर्छित हो जाते हैं कि 108 को बुलाना पड़ेगा लगता है लेने के लिए। तो ये है श्याम सुंदर को। तो ये हमारा Vrindavan धाम है और इस Vrindavan धाम की युगल सरकार हैं श्री किशोरी जू और श्याम सुंदर। तो हम सब आज इस ललिता षष्ठी के दिन, पावन दिन पर हम प्रार्थना करते हैं श्री ललिता सखी और हमारे जितने भी आचार्य गणों के चरण कमलों में, तो हमारा संपूर्ण जीवन, हमारा तन मन धन बुद्धि जो भी है, इन किशोरी किशोर श्री श्री जुगल सरकार के सेवा में लगे और हमारा ध्येय जो है उनके चरणों को प्राप्त करें। श्रीमती राधा रानी की, श्री ललिता षष्ठी की, श्री श्री राधाष्टमी महोत्सव की, श्री श्री Radha श्याम सुंदर की, हिताई गौर प्रेमानंदे हरि बोल।